आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है। और ये जो आज का वीडियो है जैक बोर्ड के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप लोगों को जैक बोर्ड का एग्जाम पैटर्न बताने वाला हूं। आज जेसीईआरटी की ओर से एक नोटिस जारी हुआ है जिसमें साफ साफ बताया गया है कि आप लोगों के एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कितना आएगा, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस कितना आएगा, वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस कितना आएगा, शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस कितना आएगा और लॉन्ग टाइप क्वेश्चंस कितना आएगा। यहाँ पर मैं आपको हर एक चीज़ को बहुत ही सिंपल तरीके से और इजी तरीके से कंप्लीट बताऊंगा, तो आप लोग वीडियो पर बने रहें। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर जैसे आप लोग देख सकते हैं, और ये चीज़ आप लोगों को पता भी होगा कि हमारा इस साल जो क्लास एट, नाइन और इलेवन का जो एग्जाम होने वाला है, इसमें जो क्वेश्चंस रहेगा एट, नाइन और इलेवन में सारा का सारा क्वेश्चंस हमारा ऑब्जेक्टिव रहेगा। और जो एग्जाम हमारा होगा ये वाला एट, नाइन और इलेवन वाला, ये हमारा ओएमआर शीट पर एग्जाम होगा और सारा क्वेश्चंस हमारा एमसीक्यू टाइप का रहेगा, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप का रहेगा। और जो हमारा क्लास टेन और क्लास ट्वेल्व का जो एग्जाम होने वाला है, इसमें जो हमारा क्वेश्चंस रहेगा इसमें हमारा ऑब्जेक्टिव भी रहेगा और सब्जेक्टिव भी रहेगा। जो हमारा ऑब्जेक्टिव रहेगा इसका एग्जाम ओएमआर शीट पर होगा और जो हमारा सब्जेक्टिव रहेगा इसका एग्जाम हमारा उत्तर पुस्तिका में होगा। तो ये चीज़ आपको पता है, ठीक है। हम लोग यहाँ पर बात करेंगे एग्जाम पैटर्न का। अगर एक्चुअल में देखा जाए ना तो यहाँ पर हमारा शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस कितना आएगा, वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस कितना आएगा, लॉन्ग टाइप क्वेश्चंस कितना आएगा, कितना हमें छूट दिया जाएगा, कितने नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये मेन है जो कि हम लोग इस वीडियो में एक एक करके क्लास वाइज यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए एट, नाइन और इलेवन में तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि सारा क्वेश्चन हमारा ऑब्जेक्टिव है तो कोई दिक्कत नहीं है। मतलब यहाँ पर ओएमआर शीट पे हमें गोल गोल करके लिखना है। लेकिन टेन और ट्वेल्व के जो भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं कंप्लीट देखिए और अच्छे तरीके से समझिए। तो चलिए अब हम लोग क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के एग्जाम के पैटर्न को देख लेते हैं कि इस साल का हमारा एग्जाम का पैटर्न क्या होने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग क्लास टेंथ के एग्जाम पैटर्न को देख लेते हैं कि हमारा क्लास टेंथ का एग्जाम पैटर्न क्या है। तो देखिए क्लास टेंथ का जो एग्जाम का जो पैटर्न है इसमें हमारा चालीस नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा, चालीस नंबर का हमारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा और बीस नंबर का हमारा या तो इंटरनल असेसमेंट होगा या फिर प्रैक्टिकल होगा। और एक चीज ध्यान रखिए, जिसमें हमारा इंटरनल असेसमेंट होगा उसमें हमारा प्रैक्टिकल नहीं होगा और जिसमें हमारा प्रैक्टिकल होगा उसमें हमारा इंटरनल असेसमेंट नहीं होगा। अब ध्यान देने वाला बात यहाँ पर यह है, देखिए जो ऑब्जेक्टिव है और ये जो हमारा सब्जेक्टिव है, हमारा जो पूरा सिलेबस है ना, पूरे सिलेबस से कहीं से भी हमारा ऑब्जेक्टिव या फिर सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये जो चालीस नंबर का ऑब्जेक्टिव है इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, एक क्वेश्चन रहेगा और चार ऑप्शन दिया जाएगा और चार ऑप्शन में से आपको एक पर टिक करना है, यानी गोल गोल करना है, कोई दिक्कत नहीं है।
यहाँ पर ये जो सब्जेक्टिव वाला है ना, इसमें तीन टाइप्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। देख लीजिए कौन कौन से टाइप्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो इसमें देखिए हमारा एक पूछा जाएगा वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस, यानी वेरी शॉर्ट एकदम छोटा छोटा वाला, जिसका उत्तर आपको या तो एक शब्द में देना है या फिर एक लाइन में देना है, ठीक है। ये हुआ वेरी शॉर्ट वाला। एक हमारा पूछा जाएगा शॉर्ट टाइप वाला और एक हमारा पूछा जाएगा लॉन्ग टाइप वाला। यानी सब्जेक्टिव में तीन टाइप्स के क्वेश्चंस रहेंगे, वेरी शॉर्ट वाला, शॉर्ट वाला और लॉन्ग वाला। अब यहाँ पर देखना ये है कि मतलब यहाँ पर ये जो वेरी शॉर्ट है, शॉर्ट है, लॉन्ग है, इसमें कितना क्वेश्चंस पूछा जाएगा और कितने नंबर्स का क्वेश्चंस पूछा जाएगा। तो चलिए एक एक करके हम लोग हर एक चीज को देख लेते हैं। तो देखिए जैसे कि हम लोग बात कर रहे थे कि हमारा 40 नंबर का होने वाला है सब्जेक्टिव, ठीक है। तो देखिए ये जो 40 नंबर का हमारा जो सब्जेक्टिव होगा, इसमें जो पहला टाइप है यानी वेरी शॉर्ट वाला, एकदम बहुत ही एकदम छोटा छोटा वाला क्वेश्चन बड़का रहेगा लेकिन आंसर छोटा होगा, या तो एक शब्द में होगा या फिर आपका एक वाक्य में होगा। ये जो वेरी शॉर्ट आंसर्स है ना, इसमें हमारा टोटल सात ठो प्रश्न पूछा जाएगा। ध्यान से सुनिए, सात ठो प्रश्न पूछा जाएगा और सात में से मात्र आपको पांच का ही उत्तर देना है। देखिए सात ठो क्वेश्चन पूछा जाएगा लेकिन सात में से मात्र आपको पांच का ही उत्तर देना है, यानी दो क्वेश्चन यहाँ पर आपको छूट दिया जा रहा है। जो आपका शॉर्ट वाला है ना, शॉर्ट वाला में भी वही फंडा है। यहाँ पर आप लोगों का सात क्वेश्चन पूछा जाएगा और सात में से मात्र आपको पांच ही क्वेश्चंस का उत्तर देना है, यानी यहाँ पर भी आपको दो ठो का छूट दिया जा रहा है। सात ठो प्रश्न में से मात्र आपको पांच ही प्रश्न का उत्तर देना है। आपका जो लॉन्ग वाला रहेगा ना, लॉन्ग वाला में आप लोगों को यहाँ पर पांच क्वेश्चंस पूछा जाएगा, यानी कि पांच ठो प्रश्न पूछा जाएगा और पांच ठो में से मात्र आपको तीन ठो का ही उत्तर देना है। बात क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब यहाँ पर हर एक में दो दो का यहाँ पर आपको डिस्काउंट दिया जा रहा है, छूट दिया जा रहा है। ये मतलब इतना पूछा जाएगा, ठीक है, पूछा जाएगा, ये पूछा जाएगा और ये आपको उत्तर देना है, उत्तर देना है, उत्तर देना है। बात क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। वेरी शॉर्ट वाला में सात ठो पूछा जाएगा, सात में से पांच का उत्तर देना है। शॉर्ट वाला में भी सात ठो पूछा जाएगा, सात में से पांच का उत्तर देना है। लॉन्ग वाला में हमारा पांच ठो पूछा जाएगा और पांच में से तीन का उत्तर देना है। अब देखिए ये जो हमारा वेरी शॉर्ट वाला है ना, इसमें एक क्वेश्चन हमारा दो नंबर का रहने वाला है, एक क्वेश्चन दो नंबर का। तो यहाँ पर पांच क्वेश्चन है, तो पांच क्वेश्चन में कितना नंबर हो गया, तो पांच गुना दो, यानी ये हो गया हमारा दस नंबर का। यानी जो वेरी शॉर्ट वाला रहेगा ये हमारा दस नंबर का होगा, ठीक है। ये जो शॉर्ट वाला है, ये देख लीजिए शॉर्ट वाला जो है ये हमारा क्या होने वाला है, यहाँ पर देखिए सात ठो प्रश्न में से पांच ठो प्रश्न का उत्तर देना है और इसमें एक प्रश्न के लिए हमें तीन नंबर दिया जाएगा, मतलब एक क्वेश्चन के लिए हमें यहाँ पर तीन नंबर दिया जाएगा और पांच ठो क्वेश्चन का हमें यहाँ पर आंसर देना है। तो पांच क्वेश्चन और यहाँ पर एक क्वेश्चन में तीन नंबर, तो पांच तीन पंद्रह नंबर, तो यहाँ पर ये हो गया हमारा पंद्रह नंबर का। लॉन्ग वाला अगर देखा जाए तो पांच में से तीन प्रश्न का उत्तर देना है और एक प्रश्न में हमें पांच नंबर दिया जाएगा। तो यहाँ पर तीन प्रश्न पूछा जा रहा है, तो तीन गुना पांच, तो तीन पच्चे कितना हो जाएगा, पंद्रह नंबर। तो आप देख लीजिए यहाँ से आप लोगों का दस नंबर, यहाँ से आप लोगों का पंद्रह नंबर और यहाँ से आप लोगों का पंद्रह नंबर, तो पंद्रह पंद्रह तीस और ये दस चालीस, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोगों का होने वाला है। बात क्लियर हो गया, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर देख लीजिए क्लास टेंथ वाले जो भी स्टूडेंट्स है आप लोगों का इसी प्रकार का एग्जाम का पैटर्न होने वाला है। आप एक बार फिर से यहाँ पर इस चीज़ को समझ लीजिए अच्छे तरीके से, ताकि आपको हर एक चीज़ क्लियर हो जाए। चालीस नंबर का ऑब्जेक्टिव रहेगा, चालीस नंबर का सब्जेक्टिव रहेगा, बीस नंबर का इंटरनल असेसमेंट या फिर प्रैक्टिकल होगा। ये जो सब्जेक्टिव होगा इसमें आप लोगों का तीन टाइप का रहेगा, वेरी शॉर्ट वाला रहेगा, आप लोगों का शॉर्ट वाला रहेगा और आप लोगों का लॉन्ग वाला रहेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये आपका दस नंबर का, ये आपका पंद्रह नंबर का, ये भी आपका पंद्रह नंबर का, टोटल इधर से आप लोगों को चालीस नंबर मिल जाएगा, जो कि यहाँ पर मैंने आप लोगों को क्लियर कट हर एक चीज को समझा दिया। तो क्लास टेंथ का यहाँ पर क्लियर हो जाता है। अब देखिए क्लास ट्वेल्थ का, तो क्लास ट्वेल्थ में देखिए जो सब्जेक्ट होता है ना, दो टाइप का सब्जेक्ट होता है, एक हमारा होता है प्रैक्टिकल वाला और एक होता है नॉन प्रैक्टिकल वाला। तो प्रैक्टिकल के लिए हम लोग अलग से समझेंगे और नॉन प्रैक्टिकल के लिए हम लोग अलग से समझेंगे। जैसे यहाँ पर मैं आप लोगों को एग्जांपल दे सकता हूँ। देखिए मैथ, आप लोगों का जो मैथ होता है ना, मैथ में आप लोगों का प्रैक्टिकल नहीं होता है, मतलब ये आप लोगों का नॉन प्रैक्टिकल हो गया, ठीक है। जैसे आप लोगों का केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, इसमें आप लोगों का प्रैक्टिकल होता है, तो ये आप लोगों का प्रैक्टिकल हो गया। ये तो साइंस वालों के लिए हो गया। अगर आर्ट्स वाले अगर स्टूडेंट देखेंगे, जैसे आप लोगों का हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है, हिंदी है, इंग्लिश है, ये सब में आप लोगों का प्रैक्टिकल नहीं होता है, इसलिए ये सब आप लोगों का क्या हो जाएगा, नॉन प्रैक्टिकल वाला हो जाएगा। जैसे आप लोगों का ज्योग्राफी हो गया, ज्योग्राफी में आप लोगों का प्रैक्टिकल होता है, तो ये आप लोगों का प्रैक्टिकल वाला हो गया। तो प्रैक्टिकल वाला हम लोग अलग से देखेंगे और नॉन प्रैक्टिकल वाला हम लोग अलग से देखेंगे कि किस प्रकार से हम लोगों का यहाँ पर एग्जाम का पैटर्न होने वाला है। तो चलिए एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं प्रैक्टिकल वाला। देखिए क्लास ट्वेल्थ के जो भी स्टूडेंट है ध्यान से सुनिए, अगर आपका सब्जेक्ट अगर प्रैक्टिकल वाला है तो आपका किस प्रकार का एग्जाम का पैटर्न होगा। आपका होगा, देखिए ध्यान से, पैंतीस नंबर का आप लोगों का ऑब्जेक्टिव होगा, पैंतीस नंबर का आप लोगों का सब्जेक्टिव होगा, ठीक है, और तीस नंबर का आप लोगों का प्रैक्टिकल होगा। मतलब पैंतीस ऑब्जेक्टिव, पैंतीस सब्जेक्टिव, तो इधर आप लोगों का सत्तर नंबर हो गया, इधर आप लोगों का सत्तर नंबर हो गया, और प्रैक्टिकल से आप लोगों का तीस नंबर, तो सत्तर और तीस हंड्रेड यानी एक सौ हो गया। तो ऑब्जेक्टिव पैंतीस नंबर का और सब्जेक्टिव पैंतीस नंबर का। ये जो सब्जेक्टिव होगा ना, सब्जेक्टिव आप लोगों का तीन टाइप का, वेरी शॉर्ट, शॉर्ट और लॉन्ग, ये तीन टाइप का पूछेगा। कितना कितना पूछेगा, कितने नंबर का पूछेगा, इस चीज को ध्यान से सुनिए। देखिए इसको देखिए समझ में आ जाएगा। कहानी वही है। देखिए वेरी शॉर्ट में सात क्वेश्चन रहेगा, मात्र पांच का उत्तर देना है। शॉर्ट वाला में भी सात क्वेश्चन रहेगा, पांच का उत्तर देना है। लॉन्ग वाला में पांच क्वेश्चन रहेगा, तीन का उत्तर देना है। ये जो वेरी शॉर्ट वाला रहेगा प्रैक्टिकल वालों के लिए, ठीक है, प्रैक्टिकल वालों के लिए ध्यान से सुनिए, एक क्वेश्चन हमारा एक नंबर का रहेगा, तो पांच क्वेश्चन यहाँ पर है, तो पांच गुना एक यानी कि पांच नंबर, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर देखिए सात क्वेश्चन में पांच का उत्तर देना है और एक क्वेश्चन तीन नंबर का है, तो तीन पच्चीस यहाँ पर पंद्रह नंबर हो गया।
यहाँ पर लॉन्ग वाला में फंडा वही है, तीन क्वेश्चन रहेगा यहाँ पर, मतलब तीन क्वेश्चन यहाँ पर, पांच क्वेश्चन ऐसे रहेगा, तीन का जवाब देना है। एक क्वेश्चन है पांच नंबर का तो तीन क्वेश्चन हो जाएगा पंद्रह नंबर का, तो पंद्रह पंद्रह तीस और पाँच पैंतीस, तो इधर से पैंतीस नंबर हो गया। तो इस प्रकार से प्रैक्टिकल वालों के लिए कुछ इस प्रकार का मतलब एग्जाम का पैटर्न होने वाला है। आगे चलते हैं नॉन प्रैक्टिकल वालों के लिए देख लेते हैं। देख लीजिए क्लास ट्वेल्थ नॉन प्रैक्टिकल। देखिए क्लास ट्वेल्थ नॉन प्रैक्टिकल कैसे है, जैसे हमारा क्लास टेन वाला है ना, क्लास टेन वाला जिस प्रकार का एग्जाम का पैटर्न है बिल्कुल वैसे ही हूबहू हमारा क्लास ट्वेल्व वालों के लिए है। देखिए यहाँ पर 40 नंबर का ऑब्जेक्टिव रहेगा, 40 नंबर का सब्जेक्टिव रहेगा और 20 नंबर का हमारा इंटरनल असेसमेंट होगा। ऑब्जेक्टिव में तो कोई दिक्कत नहीं है, सब्जेक्टिव में वही फंडा है। तीन टाइप का क्वेश्चन रहेगा, एक हमारा वेरी शॉर्ट रहेगा, एक हमारा शॉर्ट रहेगा, एक लॉन्ग रहेगा, ठीक है। देखिए वेरी शॉर्ट में सात क्वेश्चन रहेगा, पांच का उत्तर देना है, शॉर्ट में सात क्वेश्चन रहेगा, पांच का उत्तर देना है, लॉन्ग में पांच क्वेश्चन रहेगा, तीन का उत्तर देना है। और ये वाला जो रहेगा एक क्वेश्चन दो नंबर का, तो पांच क्वेश्चन है तो पांच दूने दस नंबर हो गया। यहाँ पर देखिए पांच क्वेश्चन और यहाँ पर एक क्वेश्चन तीन नंबर का, तो पांच तीन पंद्रह नंबर हो गया। यहाँ पर तीन क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पांच नंबर का, तो पांच तीन पंद्रह, तो पंद्रह पंद्रह तीस और दस चालीस। तो इस प्रकार से हमारा होने वाला है कुछ, आप लोग देख लीजिए। देखिए यहाँ पर ध्यान से, जैसे आप सभी को पता होगा कल मैंने एक WhatsApp Group बनाया था और बहुत सारे बच्चे उस WhatsApp Group में जुड़े हैं। देखिए WhatsApp Group फुल हो चुका है, उसमें करीबन अभी एक हज़ार पच्चीस बच्चे ही ऐड हो पाए हैं क्योंकि ग्रुप फुल हो गया, ग्रुप फुल हो गया है। तो हमने जो कल ग्रुप बनाया था उसका नाम था बोर्ड एग्जाम 2023 ग्रुप वन, ठीक है। और आज मैंने और एक ग्रुप बनाया क्योंकि वो ग्रुप तो फुल हो गया, इसलिए मैंने और एक ग्रुप बनाया है बोर्ड एग्जाम 2023 ग्रुप टू। तो जो जो बच्चे ग्रुप वन में नहीं जुड़ पाए हैं आप लोग ग्रुप टू में जुड़ जाइए, ठीक है। जो जो बच्चे नहीं जुड़े हैं ग्रुप वन में आप लोग ग्रुप टू में जुड़ जाइए। और अगर मान के चलिए अगर आप लोग ग्रुप वन में जुड़ गए हैं ना तो आपको दोबारा से ग्रुप टू में जोड़ने की जरूरत नहीं है, आपको नहीं जोड़ना भाई, एक जगह पे जोड़े रहिए ना, काम बन जाएगा। और आपको लग रहा होगा कि सर हमने तो आपको मैसेज किया है, आप मैसेज का जवाब नहीं दिए हैं। ध्यान सुनिए, कल जब मैंने ग्रुप बनाया था तो इतने बच्चों ने मैसेज किया है ना कि मैसेज देखना तो दूर, मैसेज पढ़ नहीं पा रहा हूं कि इतना ज़्यादा मैसेज आ चुका है। खैर आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। और जो मैंने उसमें नंबर दिया है, नंबर भी मेरा चालू है, अभी आप लोगों को हो सके स्विच ऑफ बता रहा होगा, लेकिन नंबर चालू है, बहुत ही ज़्यादा नंबर को मैं मतलब स्विच ऑन कर दूंगा, आप लोग आराम से बातचीत भी कर सकते हैं। तो जो जो बच्चे अभी ग्रुप वन में नहीं जुड़े हैं आप लोग ग्रुप टू में फटाफट जुड़िए। ये जो वीडियो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक मिलेगा, वहां पर जाकर आराम से ग्रुप में जुड़िए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।